Good morning friends. Humon goals of search engine या सर्चिंग के बारे में बात करें तो कोई भी सर्चर है, उनका जो basic गोल होता है बट ऑब्वियस है वो इंफॉर्मेशन ही कलेक्ट करना होता है। इंफॉर्मेशन चाहे कैसी भी हो, या website ढूंढना हो, या कोई प्रोडक्ट परचेज करने के लिए इंफॉर्मेशन ढूंढना है, कोई website ढूंढना है, ये उनका basic गोल होता है। ऑनलाइन मार्केट को कवर करना चाहते हैं अगर आप तो उसकी basic स्ट्रेटजी क्या होती है कि आप जो यूज़र है, जो आप कवर अप करना चाहते हैं जिन जिन लोगों को, उनकी साइकोलॉजिकली जो पोजीशन होती है वो आप अंडरस्टैंड करें, तभी वो उन यूज़र को आप टारगेट कर पाएँगे। वो क्या search करते हैं, कैसे search करते हैं, कब search करते हैं, ये सब आपको अच्छी तरह से पहले से मालूम होना चाहिए। और जितने भी यूज़र्स है जो कुछ भी search करते हैं उनमें से आपको कौन से यूज़र को कवर अप करना है या फिर उनका ध्यान खींचना है वो भी आपको मालूम होना चाहिए। जैसे कि कोई दो यूज़र है तो एक यूज़र सिर्फ लैपटॉप देखता है और दूसरा यूज़र लैपटॉप खरीदने के बारे में पढ़ता है। तो लैपटॉप जब कोई यूज़र देखता है तो वो क्या देखता होता है कि उसमें नए सॉफ्टवेयर्स क्या आए हैं, उसमें हार्डवेयर लेवल क्या आता है, सिर्फ जनरल इन्फॉर्मेशन के बारे में पढ़ता होता है। और दूसरा का जो मेन टारगेट होता है वो एक्चुअली लैपटॉप को खरीदना होता है। तो ये दोनों यूज़र में से आपको कौन सा कवर अप करना है वो आपको मालूम होना चाहिए। ये जो अगर आपको क्लियर हो जाएगा तो आप आ, किसी भी मार्केट में कैसे भी करके आप आसानी से खड़े रह सकते हैं। नॉर्मली जब लोग इंफॉर्मेशन ढूंढते हैं तो वो अच्छी सी website या कोई शॉपिंग करने का टारगेट होता है। ये कुछ भी जब करते हैं तो एक छोटी सी स्ट्रिंग के फॉर्मेट में search करते हैं। स्ट्रिंग फॉर्मेट माने के कि एक ये वर्ड या दो वर्ड को मिला के वो स्ट्रिंग को search करने की कोशिश करते हैं। इसे क्वेरी स्ट्रिंग भी कहा जाता है, सिर्फ क्वेरी भी कहा जाता है, या फिर एक छोटे से फ्रेश फ्रेज के मदद से वो search करने की कोशिश करते हैं। जैसे कि सिर्फ SEO ये एक वर्ड हुआ, SEO गाइडलाइंस ये दो वर्ड हुए, SEO tips, SEO tutorial of website ये चार वर्ड हो गए। तो अपने हिसाब से वो वर्ड को रिडिफाइन करके वो search करने की कोशिश करते हैं। तो ये जो यूज़र करते हैं वो आपको खुद को करना पड़ता है और जो इसका रिजल्ट आता है वो आपको स्टडी करना पड़ता है और ये देखना पड़ता है कि जो यूज़र search करते हैं उसका जो search engine में जो कुछ भी ऐसा एस ई आर पी आता है search engine result page, तो उसमें आपका प्रोडक्ट या आपकी इंफॉर्मेशन रिलेटेड है या नहीं, रेलिवेंट है या नहीं है। फॉर एग्जांपल सिर्फ आपने seo लिखा, जो कुछ भी टेन रिजल्ट आया है उसमें आपकी जो इन्फॉर्मेशन है, आपका जो प्रोडक्ट है वो रिलेटेड है, है तो नोट कीजिए कि ये seo वर्ड आता है। SEO tutorial आउटपुट देखिए, कंटेंट देखिए, आपकी जो इन्फॉर्मेशन प्रोडक्ट है, website है, रिलेटेड है, हाँ है, तो ये दूसरा वर्ड नोट कीजिए। तो इस हिसाब से आपको वन बाय वन पॉसिबल जो स्ट्रिंग होती है वन वर्ड से लेके टेन वर्ड्स की, एवरेज टेन वर्ड्स की या टेन वर्ड्स से ज़्यादा सभी वर्ड्स की पॉसिबिलिटी सोच के रख के उसे search करके उसका जो कुछ भी आउटपुट आता है वो स्टडी करना होता है। तभी आप ह्यूमन साइकोलॉजी को जान पाएंगे कि अगर आ, कोई यूज़र है तो अगर उसे ये search करना है तो ये कीवर्ड्स इस्तेमाल करके जनरली search करता है, ये यूज़र है, अगर उसे ये search करना है तो ये कीवर्ड्स को रिलेटेड का यूज़ करके वो search करता है। तो उसका जो कुछ भी कीवर्ड कलेक्शन होगा वो आपको कलेक्ट करके रखना पड़ता है, अपने हिसाब से फॉर्मेट करना है और उसे अपनी website में इस्तेमाल करना पड़ता है। तो ये था Humon Goals of Searching के बारे में। Thank you.